हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एक ऐसे इंडेक्स फंड के बारे में या फिर एक ऐसे इंडस्ट्री के बारे में जो आने वाले टाइम में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से रैपिड ग्रोथ वहाँ पे देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है अभी इमर्ज कर रहा है and definitely this is the need of the era, आप बोल सकते हैं इसे इस तरीके से। उसके अलावा हम आपको बता दें, ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें एनएसई ने अभी रिसेंटली एक इंडेक्स फंड लॉन्च किया है और मतलब I think दो तीन महीने पहले ही ये इंडेक्स फंड लॉन्च हुआ है और दो तीन महीने के अंदर ही बहुत अच्छी खासी इसमें वॉल्यूम देखने को मिल सकती है। आप इसके इंडिविजुअल शेयर्स को अगर आप देखेंगे ना तो हर एक इंडिविजुअल शेयर्स में एक बहुत बड़ा सा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। इवन हर एक इंडिविजुअल शेयर्स में एक रैपिड ग्रोथ है जिसको आप ट्रैक कर सकते हैं। आप इंडिविजुअल शेयर्स में अगर आप इन्वेस्ट नहीं करना चाहें तो आप ETF में इन्वेस्ट कर सकते हैं, Exchange-Traded Fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। Exchange-Traded Fund क्या होता है? बास्केट ऑफ शेयर्स होता है। और जी हाँ, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं जिस सेक्टर के बारे में, वो है EV, ठीक है, Electric Vehicle. Electric Vehicle का जो सेक्टर है वो आने वाले टाइम में बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ दिखाएगा और EV का सेक्टर फ्यूचर है। इस सेक्टर में आप इन्वेस्ट करके एक बहुत अच्छा रिटर्न बना सकते हैं over the period of time, क्योंकि देखिए ई पहले क्या होता था ना, EV के व्हीकल्स तो लॉन्च हुए थे पर वो थोड़े बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थे, क्योंकि जो EV में 40% से लेकर 70% तक का इन्वेस्टमेंट होता है वो बैटरी का होता है, ठीक है। 40 टू 70%, किसी में 40% of the capital involve in that particular vehicle या फिर किसी में 70% ऑफ द कैपिटल, तो 40 से 70% के आसपास का uh, जो बैटरी का कॉस्ट होता है, ठीक है। और उसमें सिर्फ बैटरी एंड सर्किट्स वगैरह होते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बहुत बड़ा आपको इंजन देखने को नहीं मिलेगा या बहुत बड़ा मैसिव इक्विपमेंट्स देखने को और नहीं मिलेंगे। आप उसके अगर EV व्हीकल्स की अगर हम बात करें ना, तो जो भी उसका मेंटेनेंस होता है ना वो भी बहुत आसान होता है, बहुत ज़्यादा कुछ उसमें आपको सर्विस के टाइम में चेंजेस नहीं कराने पड़ते हैं। तो ये है EV sector का सबसे बेहतरीन सा प्लस पॉइंट। पर अगर इसका नेगेटिव साइड देखें ना तो हर सात आठ साल दस साल में बैटरीज को चेंज करना पड़ेगा, जो कि हाफ ऑफ द कॉस्ट होगा आपके व्हीकल्स का। पर जिस तरीके से इनोवेशंस हो रहे हैं, आर एन डी डिपार्टमेंट काम कर रही है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट काम कर रही है, आने वाले टाइम में EV सेक्टर्स की बैटरीज जो होंगी वो और सस्ती हो जाएगी। मतलब लोग उसमें बहुत अच्छी अच्छी इंडस्ट्रीज़ एंड बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज इन्वॉल्व हैं और इनका प्लांट जो है इन हाउस है, मीन्स India में है, मेड इन India प्लांट है और उसमें बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिल सकता है। तो वो हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे कैसे कौन-कौन सी कंपनीज हैं। सबसे पहले आपको उस इंडेक्स फंड को दिखाते हैं। आप अगर देख रहे होंगे स्क्रीन पे तो आपको दिख रहा होगा ये इंडेक्स फंड है एनएसई के through, N S Nifty EV and new age automobile. Nifty EV and new age automobile करके ये इंडेक्स फंड है और इस इंडेक्स फंड में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं डायरेक्टली, देखिए इंडेक्स फंड का इन्वेस्टमेंट जो है ना वो बेस्ट होता है एज़ कंपेयर टू एनीथिंग, क्योंकि इंडेक्स फंड जो होता है वो मैनेज किया जाता है एदर एनएसई और बीएसई के थ्रू। और मुझे नहीं लगता कि शेयर मार्केट में इस इनसे ज़्यादा डेटा, इनसे ज़्यादा फैक्ट शीट, इनसे ज़्यादा प्रॉपर चीज़ किसी और तरीके सोर्स से मिल सकता है, क्योंकि एक्चुअली जो भी शेयर्स को खरीदा जाता है, बेचा जाता है, वो N S C B S E के ही प्लेटफॉर्म पे होता है। और N S C B S E के द्वारा जो इंडेक्स फंड बनाया गया है वो आपको over the period of time एक बहुत अच्छा रिटर्न बनाएंगे। तो इस इंडेक्स फंड का सबसे पहले हम लोग फैक्ट शीट देख लेते हैं। फैक्ट शीट में बेसिकली होता क्या है, टॉप टेन शेयर्स होते हैं और अगर आप इसी इसी को नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा फैक्ट शीट। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप एक पीडीएफ आपके पास आ जाएगा, ये आपके सामने है। इसमें बेनिफिट ये है कि इसमें टॉप टेन शेयर्स अवेलेबल हैं और उसी टॉप टेन शेयर्स के बारे में हम लोग बातें कर सकते हैं। और अगर हम लोग बात करें EV sector में टॉप टेन शेयर्स कौन-कौन से हैं, सबसे पहले आप इसको देख लीजिए। ये जो लॉन्च डेट था ये थर्टीथ ऑफ मई को लॉन्च हुआ है। आज के डेट में इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, ठीक है, थर्टी ऑफ मई को ये लॉन्च हुआ है और वहाँ से ये बहुत इमर्ज तरीके से एक्सपेंड हो रहा है। और अगर हम लोग बात करें बेसिकली इसमें टॉप टेन शेयर्स की, तो आप देख सकते हैं टॉप टेन शेयर्स अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो आपको दिखेगा कि EV इस पर्टिकुलर सेक्टर में टॉप टेन शेयर्स जो होंगे वो आपको दिख जाएगा ये सीट में, ठीक है। टॉप टेन वेटेज जिस शेयर्स में है, सबसे पहले आप इसके रिटर्न्स को देख सकते हैं, मतलब वन ईयर में सिक्सटी परसेंट का रिटर्न इसने ऑलरेडी दे दिया है, thirty seven percent five years में है, फाइव ईयर्स में सी ए जी आर है, कंपाउंडेड एनुअल रिटर्न, और twenty percent from the inception. Thirty seven percent का फाइव ईयर्स का सी ए जी आर बहुत फिनोमिनल होता है। Thirty seven point one one percent के आसपास का ईयर एंड है, मतलब इस ऑलमोस्ट सितंबर से। और यहाँ पे आप टॉप टेन शेयर्स को अगर आप गौर करेंगे ना तो आपको दिखेगा कि इसमें कुछ एक्स्ट्रा शेयर्स नहीं है, पर जो भी हैं वो उसी कंपनीज के ऊपर हैं जो कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में काम कर रही है, जैसे टाटा मोटर्स, ठीक है, टाटा मोटर्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे डेफिनेटली काम कर रही है, Bajaj Auto, Maruti Suzuki, Mahindra and Mahindra, L and T technology services and K P I T technologies, Tata Elxsi, Sona, B L W और रिलायंस इंडस्ट्रीज एंड आपको दिखेगा मदरसन इंटरनेशनल, ठीक है। ये सारी शेयर्स हैं और ये उनके वेटेज है। अब हम इनके कंप्लीट शीट्स की अगर हम बात करें, इस पर्टिकुलर शेयर्स में कंप्लीट शीट, ये तो सिर्फ टेन शेयर्स थे, पर अगर कंप्लीट डेटा की बात करें तो वो कुछ ऐसा आपको दिखेगा। इसमें अमराजा बैटरी जो है वो फर्स्ट नंबर पे है, उसके बाद अशोक लीलैंड, बजाज ऑटो, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बहुत क्लियरली दिख रहा होगा। बज Amara Raja battery, Ashok Leyland, Bajaj auto, बज Bharat Forge, Bosch, CG power, Eicher motor, Exide industry, ये भी बैटरी का है, गुजरात फ्लो केमिकल, उसके बाद Hero MotoCorp, Himadri specialist, J J B M autos, Jupiter wagon, K P I T technologies, L N T technologies, Mahindra and Mahindra, Maruti Suzuki, Minda corporation, Motherson Sumi, Olectra green tech. Olectra green tech के पास EV के जितने भी बसेस हैं एंड गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इलेक्ट्रिक बसेस बनाने का, रतन India, रिलायंस industry, उसके बाद आपको यहाँ पे मदरसन इंटरनेशनल अगेन देखने को मिल जाएगा, Sona B L, T V S motor, Tata chemicals, Tata Elxsi, Tata motors, Tata technologies, tube investment of India, उसके बाद यूनो मिंदा एंड वैरुन इंजीनियरिंग, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें इसके अलावा कि कौन सा ऐसा ETF है जिसमें आप डायरेक्टली इन्वेस्ट करके इन सारी कंपनी के वेटेज का, रीबैलेंसिंग का, हर एक चीज़ का आपको टेंशन नहीं लेना है। देखिए, अगर आप खुद से अपने पोर्टफोलियो बनाएंगे तो आने वाले टाइम में कोई शेयर अगर परफॉर्म नहीं कर रहा तो उस शेयर को रिमूव करके अच्छे शेयर्स को इन करने के लिए आपको बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए, बहुत नी मतलब बहुत ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज होना चाहिए सेक्टर का भी और उस इंडस्ट्री का भी। पर यहाँ पे आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं है, ये बिल्कुल भी आ, मुझे ऐसा नहीं है कि मुझे इनसे कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल रहा है, पर हम बस एज अ इन्फॉर्मेशन आप तक ये सारी चीज़ें लाने की कोशिश करें। EVINDIA करके आप जब भी सर्च करेंगे अपने डीमैट अकाउंट में EVINDIA, इनके एनएससी कोड है EVINDIA, और EVINDIA में आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर पाएंगे। Mirae asset mutual fund, Mirae asset Nifty EV and new age automo automotive E T F, ठीक है। इस ETF में आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर पाएंगे। इस ETF का अगर हम लोग वॉल्यूम की बात करें तो 2.72 लाख वॉल्यूम है। ट्रेडिंग कैपिटल की बात करें, मतलब उसी वॉल्यूम का पर डे बेसिस पे, तो 92 लाख के आसपास है। 132 करोड़ के आसपास का आपको यहाँ पे दिख जाएगा total market capital. Floating capital भी सेम ही है, 132 करोड़, और 80% के आसपास यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज है। मतलब इसको लेके इन्वेस्टिंग के तौर पे एक लॉन्ग टर्म विजन के साथ इसको कर सकते हैं। ये एक ऐसा ETF है जो EV sector के हर एक बेनिफिट आपके पोर्टफोलियो में दिखाएगा। आपको किसी इंडिविजुअल शेयर्स पे बेट लेने की ज़रूरत नहीं है। डेफिनेटली इंडिविजुअल शेयर्स एक अच्छा रिटर्न दे भी सकते हैं, एक अच्छा रिटर्न नहीं भी दे सकते हैं, पर ETF जो होगा वो over the period of time आपके कंप्लीट पोर्टफोलियो को बेनिफिट रखेगा।
मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. अगर आपको लगता है कि मुझे किसी भी ETF, mutual fund या शेयर्स के बारे में बात करना चाहिए तो आप बेझिझक होकर कमेंट सेक्शन में मुझसे बातें कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में अपनी राय को डाल सकते हैं, अपने सजेशंस डाल सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियोज़ अगर किसी टॉपिक पर चाहिए स्पेसिफिकली तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। हर एक कमेंट का रिस्पॉन्स करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हर एक कमेंट का हम रिस्पॉन्स करेंगे। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much, bye bye.